ओम पितृदेवताभ्यो नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 6 अक्टूबर बड़ी अमावस्या, पितृ देंगे पुत्र प्राप्ति का वरदान। पुत्र संतान प्राप्ति में सबसे ज्यादा जो रुकावट आती है, परेशानी आती है, वह पितृदोष के कारण या श्रापत पितृदोष के कारण या ऋण दोष के कारण आती है। पितृ अगर प्रसन्न हो जाएं तो पितृ पुत्र धन प्राप्ति का, संतान प्राप्ति का वरदान देते हैं। अगर पितृ वरदान दे दें तो वह वरदान कभी भी खाली नहीं जाता। 8 राशि वालों को पितृ विदा होने से पहले वरदान देंगे। पितृ अपने सभी वंशजों को वरदान देंगे, लेकिन ग्रहण के हिसाब से 8 राशियां उस दिन बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। प्रत्येक इंसान का दायित्व होता है कि वह पितृ पक्ष में पितरों की रोजाना पूजा करे। अगर आपके धन प्राप्ति में रुकावट आ रही है, शीघ्र शादी में रुकावट आ रही है, शादी के योग नहीं बन पा रहे या बच्चे अच्छी पढ़ाई नहीं कर पा रहे, बच्चे क्रोध करते छोटी छोटी बातों पर, घर में लड़ाई झगड़ा आपस में पति पत्नी में होता है या किसी भी बात को लेकर के मतभेद हो जाता है, आप सीधी बात करोगे तो वह उल्टी लगेंगी। उसी प्रकार से अगर लड़ाई झगड़े होते हैं, आप पत्नी से सीधी बात कहो उसे उल्टी लगेंगी, उसी प्रकार से पति को उल्टी लगती है। तो यह सब पितृदोष के कारण होता है, यानी बुद्धि भ्रमित हो जाती है। अगर आप पितृदोष के कारण इन चीजों से परेशान हैं या संतान का सुख नहीं मिल पा रहा है, बहुत से ऐसे दंपति होते हैं जिनकी शादी को कई साल बीत गए और संतान की प्राप्ति नहीं हो पाई है, तो यह सब पितृदोष के कारण ही होता है। तो आपको क्या करना है, पितृपक्ष में प्रतिदिन पीपल वृक्ष के नीचे पितरों के सामने दीपदान जरूर करें और उस दीपक में काले तिल डाल दें। ओम सर्व पितृ देवताभ्यो नमः मंत्र का जाप करें। प्रतिदिन सूर्य देव को अर्घ दें। अगर आप ये उपाय करते हैं तो शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। साथ ही अमावस्या वाले दिन मेन होता है अमावस्या की पूजा। सर्व पितृ अमावस्या 6 तारीख की रहेगी, 6 अक्टूबर की रहेगी। तो इस दिन आपको पितरों को विदा करने से पहले उनके नाम से तर्पण करना है, ब्राह्मणों को भोजन कराना है, उनके नाम से वस्त्र दान करना है, उनको आप प्रसन्न करें। और जो भी आप पूजा पाठ कर रहे हैं या दान पुण्य कर रहे हैं, संकल्प के द्वारा, बिना संकल्प के आपको कुछ भी दान नहीं करना है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। अमावस्या का जो दिन होता है वह बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। उसमें भी पितृपक्ष की अमावस्या हो तो दोस्तों किस्मत बदल जाती है। आपको क्या करना है, 2 बूंदी के लड्डू लाने हैं और पितरों को विदा करते समय उनका भोग लगाना है आपको, और वह प्रसाद के रूप में आपको बांटना है। साथ ही थोड़े से चावल भी उनके सामने अर्पण कर दें जिससे वो खाली हाथ ना जाए। तो पितृ प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, साथ ही वृश्चिक राशि, कुंभ राशि और मीन राशि, ये राशियां इस दिन बहुत ही भाग्यशाली हैं।
ग्रहण का बहुत ही अच्छा योग है और पितृ भी प्रसन्न होकर के आशीर्वाद देंगे। तो एक प्रकार से कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छा योग है। जब आप पितरों को विदा कर रहे हो तो उनसे क्षमा याचना जरूर करें और एक सफेद वस्त्र लेकर के उनके सामने रख दें, उस पर थोड़े से चावल और पुष्प चढ़ा दें और कहें कि हे पितृ देवता, आप हमारी इस वस्त्रों को स्वीकार करें और कुछ मीठा भी अर्पण कर दें। फिर देखना आपकी कैसी किस्मत बदलती है और आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। तो दोस्तों, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पितृ देवताओं का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो।